हरे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM में। एक और पुरानी भर्ती व्यापम में जाने को प्रस्ताव है, लगभग 1000 से अधिक पद है और इस पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। इसके अतिरिक्त छत्तीसगढ़ में वर्षों बाद 26 पदों पर भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है, परंतु ये भर्ती जो है संविदा भर्ती है। बहुत वर्ष हुए और आज तक छत्तीसगढ़ में इस पद पर भर्ती नहीं हो पाई है और अब जब भर्ती विज्ञापन जारी किया है तो वो जो है संविदा के तौर पर किया गया है। क्या है विस्तार पूर्वक बातचीत करेंगे। इसके अतिरिक्त देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है युक्तिकरण के संबंध में नियम। जी हाँ, आप सभी जानते हैं कि छत्तीसगढ़ में लगभग लगभग 4000 ऐसी स्कूल है जो जहां पे शिक्षकों की भारी कमी है और कुछ आ, स्कूल ऐसे हैं जहां पे आ, शिक्षक विहीन जो है वो स्कूल है। तो लगभग ऐसा करके छत्तीसगढ़ शासन का लगभग तेरह हजार शिक्षकों का युक्तिकरण ट्रांसफर करके शिक्षकों की कमी को दूर करने का प्रयास किया जा रहा है और इसी के संबंध में युक्तिकरण जो है वो किया जा रहा है, जहां पे अतिशय शिक्षक जिस स्कूल में होंगे उनको ऐसे स्कूल में भेजा जाएगा जहां पे शिक्षकों की कमी है। एक दूसरा शिक्षक विहीन स्कूल, ऐसे स्कूलों में उनको भेजकर शिक्षकों की कमी को फिलहाल के तौर पर दूर किया जाएगा। इसी कड़ी पे देखिएगा, लोक शिक्षण संचालनालय के द्वारा या स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा जो युक्तिकरण का नियम बनाया गया है, उस अगर हम बात करें उसमें प्राथमिक शाला में, तो देखिए प्रत्येक प्राथमिक शाला में कम से कम एक प्रधान पाठक का पद तथा दो सहायक शिक्षक, शिक्षक और सहायक शिक्षक पंचायत, सहायक शिक्षक नगरीय निकाय के पद स्वीकृत है। सेटअप स्वीकृत के समय छात्र दर्ज संख्या के आधार पर और अधिक पद स्वीकृत किए गए हैं। प्रधान पाठक के पदों को छोड़कर शेष पदों में 50% पद कला के और 50% पद विज्ञान के स्वीकृत है। वर्तमान में पद स्वीकृत अनुसार संकायवार शिक्षक कार्यरत नहीं है, अतः शिक्षकों का युक्तिकरण आवश्यक है। अब हम पूर्व माध्यमिक शाला की बात करें तो यहाँ पे प्रधान पाठक का पद तथा चार शिक्षकों के पद स्वीकृत है। दर्ज संख्या के आधार पर अधिक पद भी स्वीकृत किए गए हैं। प्रत्येक शाला में विषयवार पद स्वीकृत किए गए तथा हिंदी, संस्कृत, उर्दू, सामाजिक विज्ञान का पद, अंग्रेजी, गणित एवं विज्ञान का एक एक पद स्वीकृत है, किंतु स्वीकृत पदों के मान से शिक्षक जो है विषय शिक्षक उपलब्ध नहीं है, जिसके कारण युक्तिकरण आवश्यक है। अतिशय शिक्षकों का चिन्हांकन देखिए, प्राथमिक शाला में बताया गया कि प्रधान पाठक प्राथमिक शाला में युक्तिकरण नहीं किया जाएगा उनका। सहायक शिक्षक, सहायक शिक्षक पंचायत और नगरीय निकाय का करना होगा। इसके अलावा सहायक शिक्षक पंचायत, नगरीय निकाय युक्तिकरण के मामले में विकासखंड को इकाई माना जाएगा, किंतु सहायक शिक्षक नगरीय निकाय के संबंध में नगरीय निकाय को इकाई माना जाएगा। बताया गया कि प्रत्येक स्कूल के लिए सेटअप स्वीकृत है, इसी अनुसार शिक्षकों को प्रतिस्थापना करना होगा। प्राथमिक शाला के स्वीकृत पदों में से 50% कला के एवं 50% विज्ञान के पद होंगे। किसी शाला में दो पद स्वीकृत होने के पर एक पद कला का, एक एक विज्ञान का पद भरा जाएगा। तीसरा पद स्वीकृत होने पर वह पुनः कला का होगा। इसके बाद भी चौथा पद स्वीकृत होने पर वह विज्ञान का पद होगा तथा इसी क्रम से शिक्षकों को मान्य करना होगा। सरलता की दृष्टि से वाणिज्य, गृह विज्ञान एवं कृषि से सहायक सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण सहायक शिक्षक सहायक शिक्षक पंचायत, नगरीय निकाय, कला के अन्य विषयों में हायर सेकेंडरी उत्तीर्ण शिक्षक विज्ञान के शिक्षक माने जाएँगे। इस प्रकार से देखिएगा, तमाम जो है पूर्व माध्यमिक शाला हो तो उसके लिए जो है नियम बनाए गए हैं। जहाँ पे अगर हम अध्यक्ष की बात करें तो सीईओ जनपद पंचायत है, सदस्य के तौर पर सहायक आयुक्त आदिम जाति विकास विभाग है, प्रतिनिधि सदस्य सचिव विकासखंड शिक्षा अधिकारी है। और ये जो हो गया आपका प्रत्येक विकासखंड में जो है समिति गठित की जाएगी उसके बारे में है। अब इसके अतिरिक्त तो और भी जो है नियम कायदे बनाए गए हैं, आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा और इसका पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। तो सवाल ये उठता है कि क्या ये करने से, इतना पेचीदा काम करने से अच्छा है बेरोजगारों के लिए अगर कुछ बार जो है भर्ती विज्ञापन जारी कर दिया जाए शिक्षकों के, चाहे वो तैंतीस हजार हो या सोलह हजार हो, तो उनके लिए कहीं ना कहीं बेरोजगारी भी दूर हो जाएगी और सरकार को कहीं ना कहीं इतना आ, कहीं ना कहीं एक प्रकार का बहुत सारा ये पीछ काट है, आ, वो करने से अच्छा है कि बेरोजगारों को नौकरी देकर ये सारी चीजें कर सकती है। वैसे भी छत्तीसगढ़ सरकार को बजट में बहुत सारे टैक्सेस से भी पैसे मिले हैं, तो सरकार जो है इस पर एक अपना मुहिम जो है वो चालू कर सकती है रिक्त पदों के संबंध में। अब बात करते हैं, देखिएगा जो आप सभी जानते हैं कि पिछले वर्ष लगभग 1000 से अधिक पदों पर कलेक्टर कार्यालयों में जो है वो भर्ती विज्ञापन जारी किया गया था। आप सभी से अवगत है, आप में से बहुत सारे लोगों ने इसमें फॉर्म भी भरा होगा और इंतजार कर रहे होंगे कि कब आगे की स्थिति उत्पन्न होगी। तो इसी के बारे में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। देखिएगा, दरअसल पिछले कुछ दिनों पहले जो है विभाग के जो मंत्री है टंकराम वर्मा जी ने एक, एक कार्यक्रम में कार्यक्रम में शामिल हुए थे और उस कार्यक्रम में बेरोजगार अभ्यर्थियों के द्वारा एक प्रश्न भी पूछा गया था। उस प्रश्न को मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। जहां पे देखिएगा, जो भर्ती के संबंध में अगर हम बात करें तो भर्ती के संबंध में पूछा गया प्रश्न ये है जो कि बिलासपुर से पूछा गया था राजेश्वरी देवांगन के द्वारा। उन्होंने पूछा था कि कलेक्टर कार्यालय से राजस्व भर्ती निकाली गई थी, लेकिन प्रक्रिया अब भी अटकी हुई है। इस प्र, इस प्रश्न पर जो हमारे मंत्री जी है उन्होंने क्या जवाब दिया था कि पूर्ववर्ती सरकार द्वारा इसकी भर्ती निकाली गई थी, जिसका परीक्षण करवाया जा रहा है। हमारी सरकार पूर्णतः साफ सुथरी और निष्पक्ष भर्ती प्रक्रिया के लिए प्रतिबद्ध है। हम छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल के जरिए भर्ती परीक्षा आयोजित करने की दिशा में प्रयासरत है। तो बताया यही जा रहा है कि ये जो भर्ती है, हो सकता है कि जो जितनी भी जिले वाइज भर्ती निकली है, जितना भी जिले वाइज भर्ती विज्ञापन जारी किया है, उसको कंपाइल करके व्यापम को दिया जाएगा और उस पर फिर उसके बाद जो है वहां पे से जैसा कि पहले अब भर्ती विज्ञापन जारी होता था वैसा ही जो है वो भर्ती विज्ञापन जो है जारी किया जाएगा जो है व्यापम की तरफ से। तो अब ये देखने वाली बात है कि ये जो पूरी प्रक्रिया है, क्योंकि लगभग बहुत सारे जिलों में ये भर्ती विज्ञापन जारी किया गया था और सभी का कंपाइल करके व्यापम को देना ये एक बहुत बड़ा टास्क है और ये कितने जल्दी होता है ये देखने वाली बात है, लेकिन कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों को इंतजार तो करना ही पड़ेगा। इसके अतिरिक्त देखिएगा, एक और अभ्यर्थियों के द्वारा प्रश्न पूछा गया था, कमलेश कुमार निषाद के द्वारा, बालोद के है। उन्होंने पूछा था कि बालोद में खेल अधिकारी नहीं है। इस संबंध में मंत्री जी ने कहा कि हाँ, मेरी जानकारी में है कि वहां खेल अधिकारी नहीं है, इसके लिए प्रक्रिया की जा रही है, जल्द ही भर्ती की भर्ती की जाएगी। साथ ही आपने जो पैरा ओलंपिक में अच्छा प्रदर्शन किया है और आपने प्रदेश में क्या मान भी बढ़ाया है, इसके लिए आपका आभार, आप सभी को धन्यवाद। इस प्रकार से चीजें मंत्री जी ने कही है। और अब जो है हम अगले खबर की बात करते हैं, तो ये जो खबर थी देखिए कलेक्टर कार्यालय की जो एक हजार से अधिक पद निकले हुए थे, तो वो जो है कहीं ना कहीं मंत्री जी ने कहा है कि वो व्यापम से जो है हम प्रयासरत है कि हम व्यापम से जो है वो भर्ती परीक्षा आयोजित करेंगे। अब ये देखने वाली बात है कि कितने जल्दी ये सारी चीजें होती है। अब दूसरा अगर हम बात करें, देखिएगा वर्षों बाद छत्तीसगढ़ में खेल प्रशिक्षकों के पदों की जो भरने की प्रक्रिया है वो प्रारंभ हो गई है। आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, देखिएगा यहाँ पे 26 पदों पर भर्ती के लिए जो है वो आवेदन मंगाए गए हैं, जहां पे एथलेटिक्स दौड़ और कूद के दो, टेनिस के दो, फुटबॉल के पांच, आर्चरी के चार, हॉकी के पांच, कबड्डी के दो और badminton, volleyball, weightlifting, canoeing, canoeing, mallakhamb और कुश्ती के लिए एक एक पद प्रशिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। प्रशिक्षक के लिए स्थानीय निवासी होना अनिवार्य किया गया है। प्रशिक्षकों की भर्ती के लिए न्यूनतम जो आयु है वो 21 वर्ष है तथा अधिकतम आयु 35 वर्ष की गई है। पटियाला के राष्ट्रीय क्रीड़ा संस्था का डिप्लोमा या किसी मान्यता प्राप्त संस्था से समकक्ष डिप्लोमा अनिवार्य है। और यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण है कि छत्तीसगढ़ में लगभग चौरासी पद जो है वो खेल प्रशिक्षक के है, जिसमें कि चौहत्तर पद खाली है। मतलब आप सोचिएगा दस पद मात्र भरे हुए हैं और सत्तर पद अभी खाली है। और इन सत्तर पदों में से मात्र 26 पदों पर जो है वो भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। और इसका पूरा डिटेल में इसका जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। और आप लोग इसको जो इसके लिए योग्य है वो जल्दी से फॉर्म भरिएगा, क्योंकि 16 अगस्त इसकी अंतिम तारीख है। आपको बताना चाहूंगा 16 अगस्त इसकी अंतिम तारीख है, तो आप लोग जल्द से जल्द इसमें फॉर्म भरिएगा। इसका पूरा पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम से जुड़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से जुड़कर इसकी पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल वीडियो यहीं तक, आशा करता हूँ चीजें समझ आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।